हेलो गाइज वेल्कम तो और चैनल एसे सम्तिंग न्यू तो कैसे वह आप लोग उमीद करता हूं सब बढ़े आउंगे तो आज हम बनाने वाले हैं कुलाल इस्प्रे तो उसके लिए आपको एक पाइप की जरुत होगी कुछ इस तरह के जिसके एक तरफ से गुलाल इन होगा और एक तरफ से आउट हो जाएगा एंड आपको एक वालवाड़ी की जरुत पड़ेगी तो इसको भी आप कहीं से भी पर्चेस कर सकते हैं सैगिल वाले की दुकान से और बाकी के ये समाल इसको एक दम मजबूत करने के लिए तो सबसे पहले आपको कोई ख पाइब आप अपने मरी से कुछ पिसे लग कर सकते हैं जैसे आपके पास होगा तो मैंने यह आपर इसको ऊपर कुछ इस तरह से लगा दिया है बहुत ही आसानी से लग जाएगा एंड इसके जिस साइड में हैं हम लगाने वाले हैं फैविट आइप जिससे बिलकुल भी जालकर एकड़म अच्छे से मिक्स कर देना है एंड मेरे वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखेगा क्योंकि एंड में इसकी इतनी अच्छी टेस्टिंग दिखाऊंगा मैं कि आप इसको बनाए बिना रहे नहीं पाऊगे तो मैंने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है इसके साइड में बिल्कुल बढ़िया परफेक्ट तरीके से इसको लगा देना है एंड मेरे भाई ये जो होल है वह आप किसी भी चीज़ से कर सकते हैं कील वगरे से अराम से हो जाएंगे तो इसको मैं बिल्कुल फिट करके दिखा देता हूं एंड ये जो आपको सेकिंड पाइप दिख रहा है इसको आपको नीचे की तरफ फिट कर देना है कुछ इस तरह से वैसे ही जैसे उपर बालवाड़ी को किया है पहले उसमें फेविट टाइट लगानी है देन उसके बाद बिल्कुल सील मजबूत करने के लिए आपको इसके उपर एम सील कभी यूज कर कलर डालना होगा तो भाई अब इसमें हवा बढ़ लेते हैं टेस्टिंग के लिए तो इस गुलाल स्परे के लिए एक लाइक तो बनता है एंड मेरे बाई वीडियो अच्छी लगए तो चैनल को सस्क्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा एंड हम न्यूपे लेटर हैं तो थोड़ा सा बोर्ट तो बनता है मेरे प्रेंड्स एक यूसफूल बात मैंने इसमे पौडर का यूस किया है क्योंकि मेरे पास अभी गुलाल अविलेबल नहीं था एंड गुलाल भी आपको हर्बल गुलाल ही लेना है क्योंकि बाकी गुलाल में मिलावट आती है जो कि इतना अच्छे परफेक्ट तरीके से वर्ट नहीं करेंगे